नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, हमारे सामने जो ये हथेली है, अगर इस हथेली को हम एक नज़र करते हैं तो पहले जो दृष्टि हमारी जाती है इनकी उंगलियों पे चली जाती है। देखिएगा इनकी जो उंगलियां हैं उनका जो झुकाव है, जिस तरफ वो झुक रही है, आप देखोगे जो इनकी इंडेक्स फिंगर है ये भी मध्यमा की तरफ झुकती हुई प्रतीत हो रही है। जो सूर्य की उंगली है जिसे हम रिंग फिंगर कहते हैं, ये भी मध्यमा मतलब मिडिल फिंगर की ओर झुकाई दे रही है। और जो हमारी सबसे छोटी उंगली है इसका झुकाव भी कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की ओर है। और जब भी हमारी उंगलियों का, हमारी फिंगर का झुकाव मिडिल फिंगर की ओर होता है, बीच वाली उंगली की ओर होता है, तो शनि का नेगेटिव प्रभाव व्यक्ति के जीवन में देखा जाता है। ये सरल देखना है, बिल्कुल सरलतम अवस्था है। ये ठीक नहीं माना जाता है क्योंकि फिर व्यक्ति एकांतवासी और कई बार दुखी, जीवन काल में कितना भी कुछ हो आपका, लेकिन खुशियों में जो है कमी देखने को मिलती है। ये सबसे पहला कारण है। हाँ, वहीं देखा जाए तो ये पूरी तरह से अगर इस तरफ झुक जाए, बहुत ज़्यादा झुक जाए, तो धार्मिक भावनाएं व्यक्ति के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पन्न करती हैं ये। और ये उंगली ज़्यादा झुक जाए इस तरफ तो व्यक्ति धन के प्रति, नेम और फेम के प्रति बहुत ज़्यादा सोचता है और कोशिश भी अपने जीवन में बहुत ज़्यादा करता है। और ये उंगली भी इस तरफ झुक जाए, सूर्य की तरफ झुक जाए, तो निश्चित तौर पे व्यक्ति जो है आने वाले समय में अपने व्यापार में अच्छी खासी उन्नति करता है और अपने व्यापार में जो है चतुराई व्यक्ति के अंदर आती है। लेकिन वहीं पे एक नेगेटिव प्रभाव और देखने को मिल रहा है। आपकी हथेली में जो ऊर्जा का ग्रह है, जो आपकी हथेली में जो है करियर का ग्रह है, जो आपकी हथेली में एक प्रकाश का ग्रह है जो विस्तार देता है, वो ग्रह आपका जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर अवस्था में दिखाई पड़ रहा है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर अवस्था में। यदि ये ग्रह इस तरह से कमज़ोर अवस्था में दिखाई पड़ता है तो व्यक्ति के वर्तमान समय को इंगित करता हुआ दिखाई देता है, केवल वर्तमान समय को। यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना, ये केवल व्यक्ति के वर्तमान समय को इंगित करता है। ये हमारी अगर साफ दृष्टि से देखें, आप सुंदर दृष्टि से देखें, ज़रा समझने की अगर आप कोशिश करें, जो हमारी ये रिंग फिंगर है, सबसे छोटी उंगली है, उसकी बगल वाली उंगली, उसका जड़ वाला ये भाग है, इसे कहते हैं सूर्य। और सूर्य का मतलब होता है ऊर्जा, सूर्य का मतलब होता है प्रकाश, सूर्य का मतलब होता है विस्तार। जैसे सूर्य आसमान में चमकता है ना, तो वो पूरा प्रकाश फैला लेता है, पूरी दुनिया में प्रकाश फैला लेता है, विस्तार कर लेता है। उसी तरह हमारा ये सूर्य है। यदि आपका सूर्य इस तरह से कमजोर अवस्था में हो जैसे आपका है, तो वर्तमान समय में आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको नहीं मिल पा रहा है। जिस तरह से चीज़ें उभर कर आनी चाहिए थी, चीज़ें उभर कर नहीं आ रही हैं। चाहे आप नौकरी करो, चाहे आप व्यवसाय करो, उसमें विस्तार नहीं हो पा रहा है। आपको मेहनत का और आपका परिश्रम का फल मिलता हुआ यहाँ पे नहीं दिखाई देता है। यश की प्राप्ति मिलती हुई यहाँ पे नहीं दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य की दृष्टि से अगर देखें तो हमारी जो आँखों का मामला हो, हमारा पेट का मामला हो, हमारी हड्डियों का मालिक भी सूर्य ही है। और विटामिन डी आपको भरपूर मात्रा में सूर्य से ही मिलता है। हमारा जो ये सूर्य है, राज्य है, औषधि है, पिता है, खाद्य पदार्थ है, इसका कारक होता है। सूर्य अगर पुष्ट होता है तो नाम और यश मिलता है, जीवन में आप यशस्वी होते हैं। सूर्य से ही राज्य का पद मिलता है, सूर्य से ही स्टेट में बढ़िया पोजीशन की संभावना बन जाती है। अगर सूर्य बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है तो टीबी की समस्या भी बन जाती है। और किसी न किसी रूप से व्यक्ति, सूर्य अगर कमज़ोर स्थिति में होता है, इस तरह की स्थिति में होता है, तो स्वास्थ्य में कहीं ना कहीं जो है स्वास्थ्य में गड़बड़ रहता है। व्यक्ति स्वास्थ्य में गड़बड़ता की शिकायत लेकर हमेशा रहता है और चिंता बनी रहती है। लेकिन आपका सूर्य अगर पुष्टतम अवस्था में आता है तो सूर्य में बहुत सुंदर चिन्ह यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिएगा, सूर्य में एक जो है बहुत सुंदर जो है चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको वर्ग का चिन्ह कहते हैं। आयताकार रूप में है, छोटी छोटी स्पष्ट रूप में बन रहा है। अगर सूर्य पुष्ट होते हैं तो आपका जो व्यापार है, ज़्यादातर ऐसे लोग एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के व्यापार में जाते हैं, लेकिन व्यक्ति कोई भी व्यापार कर रहा हो, ऐसे व्यक्तियों का कई शहरों में जो है व्यापार हो जाता है, विस्तार हो जाता है, क्योंकि सूर्य मतलब विस्तार। तो अगर आपका सूर्य ठीक हो जाता है तो स्वास्थ्य की प्रॉब्लम जो आपको चली आ रही होगी वो स्वास्थ्य की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी और जीवन में विस्तार होगा। आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको मिलेगा। चाहे आप नौकरी करो, चाहे आप व्यवसाय करो, विस्तार होगा। और दूसरा, जो व्यापार आप करोगे वो व्यापार कहीं ना कहीं जो है एक से ज़्यादा शहरों में आपका व्यापार चलता हुआ दिखाई दे रहा है आने वाले समय में।
दूसरी अगर हम बात करते हैं, आपकी जो सबसे छोटी उंगली है इस तरह से मुड़ी हुई इस तरफ की है। धन के मामले में व्यक्ति के मस्तिष्क में सदा चलता रहता है कि मैं धन कमाऊं, मेरा नाम हो, क्योंकि इसका जड़ वाला भाग यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी उठा हुआ दिखाई देता है। जब भी ये जगह उठी हुई दिखाई दे तो व्यक्ति के मन में एक ही चीज़ रहती है, छोटा काम करो या बड़ा काम करो, मगर नाम हो, ब्रांड हो मेरा, यश की प्राप्ति हो, फेम हो, ये चीज़ जो है विचार मन में आते हैं। लेकिन आपकी उंगली जो है बहुत सुंदर है, सूर्य की उंगली के पहले पूर्व तक पहुंच पा रही है। निश्चित तौर पे मनी मैनेजमेंट में, कागजों के रख रखाव में और कम्युनिकेशन स्किल्स में विद्वता हासिल है। सुंदर रूप यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी एक और चीज़ दिखाई दे रही है, देखिए आपकी उंगलियों के तीसरे पोरों के बीच जो है कहीं ना कहीं छिद्रनुमा दिखाई दे रहे हैं, जो आपके खर्चीले स्वभाव को बता रही है। वर्तमान भी कितना भी पैसा आ जाए आपकी हथेली में पैसा नहीं टिक पाएगा। और एक ये सावधान भी कर रही है आपको कि बुढ़ापा काल में जो आपका ओल्ड एज होगा उसमें धन संबंधी कमी या आर्थिक रूप से संघर्ष का सामना आपको करना पड़ सकता है, इसलिए सजग रहें और भविष्य के लिए कुछ ना कुछ आप बचा के रहें। बचत की जो योजना है उसकी भावना आप बना के रखें। और एक चीज़ और बता रही है, ये आपकी तर्जनी है, आपकी मध्यमा है, इसके बीच में अच्छा खासा सबसे ज़्यादा छिद्र दिखाई दे रहा है। देखिएगा, जो आर्थिक रूप से जो है आप परेशान हैं, केवल पैंतीसवें वर्ष तक ये दिखाई दे रहा है। जैसे ही छत्तीसवें वर्ष में आप प्रवेश करेंगे, आपका छत्तीसवां वर्ष लगेगा, उस टाइम से जो आपकी आर्थिक स्थिति है, जो आपकी व्यापारिक स्थिति है, जो आपकी करियर की स्थिति है, उसमें अच्छी खासी बढ़ोतरी मिलेगी और आर्थिक रूप से जो तंगी चली आ रही है उसमें काफ़ी कमी मिलेगी और जो है आर्थिक तंगी में कमी आ जाएगी और आर्थिक रूप से आप मजबूत हो जाएंगे और जीवन सरलता से चलने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीद बढ़ जाएगी और अपने जीवन में एक योजनाबद्ध तरीके से आप काम करेंगे और आपका सूर्य भी उस टाइम पुष्ट अवस्था में आ जाएगा और कार्यों को अच्छा खासा विस्तार आपको मिलेगा। लेकिन छत्तीसवें वर्ष के बाद से, पैंतीसवें वर्ष के बाद से छत्तीसवें वर्ष जब लगेगा, तब आपकी आर्थिक स्थिति से लेके सेहत की स्थिति से लेके सामाजिक स्थिति से लेके हर तरह से मजबूती की ओर आपकी हथेली बता रही है।
यहाँ पे हम मरकरी की बात करते हैं। आपका मरकरी का माउंट बड़ा सुंदर है, पुष्ट है और उज्ज्वलतम स्थिति में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पुष्ट अवस्था में दिखाई दे रहा है, सुंदर है, उभरा हुआ है। ऐसे व्यक्ति जिस काम में हाथ डालते हैं ना, उसमें पूरी की पूरी सफलता अर्जित करते हैं और हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाले होते हैं। योजना बनाकर चलना ऐसे लोगों का विशेष गुण होता है। और ऐसे जो जातक होते हैं, महिला हो या पुरुष हो, जो कार्य प्रारंभ करते हैं उसे पूरा अवश्य करते हैं। आपकी हथेली में बुध पर्वत सुंदर और सही रूप से विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है। निश्चित तौर पे सूर्य के मजबूत होने पे मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में माहिर होंगे। सामने वाले व्यक्ति को किस तरह से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं। ऐसे लोग व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता प्राप्त करते हैं। हथेली में बहुत सुंदर अवस्था में है तो समय का जो है पूरा पूरा ध्यान रखेंगे और जब अच्छा समय आएगा, अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी, उसको ग्रैब करके चलेंगे। कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत सुंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है और जो सुंदरता है आपके अंदर वो भी अच्छी खासी दिखाई दे रही है, दिखाई पड़ रही है यहाँ पे। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो देखिएगा आपका जो हथेली में एक मंगल की रेखा भी दिखाई दे रही है। ये बहुत अच्छा पॉइंट है यहाँ पे, शानदार लकीर है, आपकी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि को इंगित करती हुई नजर आ रही है और दूसरों का सहयोग भी आने वाले समय में अच्छा खासा मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और जीवन में भगवान की भी अच्छी कृपा आपके ऊपर है और आगे अच्छी खासी बनी रहेगी, इस और भी इंगित कर रही है। आप में सोचने और समझने की शक्ति विशेष रूप से मौजूद होगी। जीवन में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो कोशिश करेंगे कि उसको अंत तक निभाने का सामर्थ्य है आपके अंदर और निभाएंगे। एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ेंगे और लक्ष्य की प्राप्ति तक जब तक ना हो तब तक जो है विश्राम नहीं लेंगे। और आपका जो व्यक्तित्व है वो अड़तीसवें वर्ष से बहुत ज़्यादा प्रभावशाली हो, होता नज़र आ रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे अगर देखेंगे जो आपका बृहस्पति का माउंट है, जिसको हम गुरु आचार्य कहते हैं, वो पुष्टतम अवस्था में है, धन के भाव में अच्छा बैठा हुआ है, लेकिन पैंतीसवें वर्ष तक कहीं ना कहीं धन के मामले में संघर्ष जो है यहाँ पे रहने वाला है, इसको कोई नहीं टाल सकता, न कोई उपाय इसको टाल सकते हैं। लेकिन उसके बाद जो धन के मामले में रहेगा, सुंदर और बहुत बढ़िया रहने वाला है। स्वयं उन्नति करेंगे, जो आपके संसर्ग में आएगा उसको भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे और मान सम्मान प्रतिष्ठा हमेशा बनी रहेगी। यहाँ पे शुक्र का पर्वत देखते हैं। शुक्र का पर्वत काफ़ी पुष्टतम अवस्था में है। आने वाले समय में भौतिक सुख सुविधाएं अच्छी खासी रहेंगी, परिवार का भी साथ मिलेगा, आप भी परिवार के प्रति समर्पण की भावना रखेंगे, नई चीज़ों के प्रति रुझान बना हुआ है और रुझान रहेगा। लेकिन वर्तमान समय में देखा जाए बहुत सारी रेखाएं एक दूसरे को काटती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी दे रही है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी अभाव की स्थिति जो है यहाँ पे बनी हुई दिखाई दे रही है। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और दिखाई परेशान करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे जो आपका ये क्षेत्र है, करियर का कोई भी मामला हो, क्योंकि ये केतु का और चंद्र का क्षेत्र है, ये भी दूषित अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सबसे पहले करियर में चाहे आप आ, अपना रोजगार कर रहे हो, व्यापार जिसको कहते हैं, या नौकरी कर रहे हो, उसमें अड़चनों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। किसी न किसी रूप में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा संघर्ष की स्थिति झेलनी पड़ती है, क्योंकि यहाँ पे शनि और यहाँ पे सूर्य जो है दुर्बल अवस्था में बैठे हैं। यहाँ पे शुक्र जो है मानसिक परेशानी बहुत ज़्यादा दे रहा है, चिंता बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं। वहीं जो है चंद्रमा अगर इस तरह से अपुष्ट अवस्था में रहता है तो मन को गड़बड़ रखता है, मानसिक परेशानी से ग्रसित करता है व्यक्ति को, या व्यक्ति भावुक ज़्यादा हो जाता है, बात बात पर आंख से आंसू बह जाते हैं, ऐसी स्थिति ये लाता है, या इमोशनली बहुत परेशान हो जाते हैं। चंद्रमा के कमज़ोर होने से मन अच्छा नहीं रहता है और मन का सीधा जुड़ाव होता है हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, इसलिए अगर मन सही नहीं होगा तो पेट भी कहीं ना कहीं जो है खराब होता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा खराब होने से नींद आने में भी दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। मैं इन सब का आपको उपाय दूंगा, लेकिन जो अच्छा समय यहाँ पे बताया जा रहा है वो छत्तीसवें वर्ष से आपके जीवन में बताता हुआ आपकी हथेली इंगित करती हुई दिखाई दे रही है। अंगूठा देखें, अंगूठा अच्छा खासा लंबा है, फर्स्ट फैलेंज बहुत सुंदर है, जो आपकी इच्छा शक्तियों को उजागर करता है। आपकी तर्क शक्ति भी बहुत सुंदर है और अंगूठा भी मांसल है, तो अपनी हितों की रक्षा करने वाले व्यक्ति भी है। पीछे की ओर ढला हुआ है, लचीला है, तो देखा जाए परिस्थिति के अनुसार ढलने वाले व्यक्ति भी है।
अगर हम आपका मंगल का क्षेत्र देखें, मंगल का क्षेत्र आपका अच्छा है, पराक्रमी है, साहसी है, निडर है। और अगर आपकी जीवन की रेखा देखें, जीवन की रेखा इस तरह से चलती हुई नजर आ रही जो अच्छी है। जीवन में भले ही संघर्ष रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं जो है अड़तीसवें वर्ष से जो है जीवन का जो विकास होगा वो निरंतर होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जीवन की रेखा से निकलती हुई भाग्य की रेखा चलती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। जब भी हमारी भाग्य की रेखा जो है जीवन की रेखा से निकलती है, और हथेली इसके साथ नियम भी है, अगर हथेली आपकी बढ़िया रंगत दिख रही हो, पिंक दिख रही हो और उंगलियों का आधार एक समान हो जाए तो बड़ा अच्छा नसीब इसको माना जाता है और धन को बेहतर मात्रा में आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन आपकी जो भाग्य की लकीर है वो तैंतीसवें वर्ष से अपना फलादेश देगा। तैंतीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं आर्थिक मामले में अच्छा सुधार होने की आशंका यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन जो बहुत बढ़िया सुधार होगा वो छत्तीसवें वर्ष से होगा, ये चीज़ यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही है। आपकी मस्तिष्क रेखा बहुत सुंदर है, अच्छी खासी लंबी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है आपका, बहुत सुंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन यहाँ पे देखो जीवन और भाग्य रेखा, जीवन और मस्तिष्क रेखा दोनों को जो उद्गम स्थान है वहाँ पे बहुत सारी रेखाएं और जंजीर नुमा दिखाई दे रहा है। व्यक्ति का जो प्रारंभिक जीवन रहा होगा वो ज़्यादा संघर्षों से भरा रहा होगा, इस और इंगित करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे जो है शनि काफ़ी ज़्यादा बैठा हुआ है, ये अच्छा नहीं माना जाता है। यदि नौकरी कर रहे हो, व्यवसाय कर रहे हो, अड़चनों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। जीवन में सब कुछ होते हुए भी चिंताएं व्यक्ति के मन में हमेशा बनी रहती है और व्यक्ति मानसिक रूप से जो है काफ़ी ज़्यादा थका हुआ महसूस करता है। इसका भी उपाय दूंगा। जीवन आपकी हृदय रेखा देखें, इस तरह से दिल से ज़्यादा सोचने वाले व्यक्ति हैं, दिल से बहुत ज़्यादा सोचते हैं और इस तरह से ऊपर की ओर रेखाएं जा रही है। यदि किसी करीबी या किसी रिश्तेदार को पैसे देंगे तो वापस मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो थोड़ा सा जो है पैसों के मामले में सजग रहने की आवश्यकता आपकी हथेली यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही है। अगर हम ऊपरी मंगल को देखें, साहसी बहुत अच्छा है, दृढ़ता और संतुलन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, सुंदर रहेगा। एक और चीज दिखाई दे रही है आपकी हथेली में, आपकी हथेली में चंद्र रेखा से निकलकर, चंद्र क्षेत्र से निकलकर एक रेखा जो है इधर को जा रही है, लेकिन अभी पूर्ण अवस्था में नहीं पहुंची। ये रेखा अगर स्पष्ट हो जाती है और शनि क्षेत्र पे चली जाती है भले ही बहुत ज़्यादा मेहनत कराती है, लेकिन याद रखना आप बयालीस से लेके पैंतालीसवें साल में बहुत अच्छा आपका गोल्डन टाइम रहेगा और पैंतालीसवें साल के आसपास अचानक बहुत बड़ा जो है आर्थिक रूप से बहुत बड़ा लाभ होने की उम्मीद यहाँ पे दिखाई दे रही है और इतना बड़ा लाभ होगा जिसकी कामना आपने कभी नहीं की होगी। अगर ये रेखा पुष्टतम अवस्था में जो है चालीसवें साल तक ये सही सुंदर अवस्था में शनि पर्वत पर चली जाती है तो निश्चित रूप से आर्थिक रूप से बहुत सुदृढ़ होंगे आप, बहुत अच्छे होंगे। वाहन का सुख, मकान का सुख और व्यापार का सुख, ये तीन सुख आपके जीवन में जो है आएंगे ही आएंगे। इस और ये रेखा गारंटी देती हुई दिखाई दे रही है। अभी आपका समय चाहे कैसा भी चल रहा है, चाहे मजदूरी कर रहे हैं, चाहे आप एक एक रुपए के लिए तरस रहे हैं, चाहे आप जो है पाँच सौ छः सौ ऐसे आप जो है कमा पा रहे हैं, लेकिन ये रेखा अगर सुदृढ़ होके निकलती है और इस भाग्य रेखा को नहीं काटती है और सीधा शनि पर्वत पे चली जाती है और शनि पर्वत दोष रहित रहता है, तो निश्चित रूप से आर्थिक मामले में बहुत ज़्यादा उन्नति करेंगे और आपका जो व्यापार का क्षेत्र है अच्छा खासा साम्राज्य आप स्थापित करेंगे और आपका व्यापार जो होगा कई शहरों में जो है विद्यमान होगा और अच्छे खासे व्यापारी आप कहलाएंगे और एक धनाढ्य व्यक्तित्व आपका रहने वाला है, इसकी गारंटी आपको ये रेखा देती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन ये बयालीस से पैंतालीसवें साल और पैंतालीसवें साल के आसपास ये ये चीज़ आपको देती हुई दिखाई दे रही है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, साथ में मैं उपाय भेज रहा हूँ। अगर आप उन उपायों को विधिवत तरीके से करते हैं तो निश्चित रूप से जीवन काल में अच्छा खासा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।